पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
मुख्यमंत्री nitish kumar ने बुलाई बड़ी बैठक, मीटिंग में ले सकते हैं कई बड़े फैसले। नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी झा। bihar में चार सीटों पर उपचुनाव होना है। तेरह नवंबर को इन चारों सीटों पर मतदान होगा और मतदान के ठीक एक दिन बाद यानी कि चौदह नवंबर को मुख्यमंत्री nitish kumar ने अपने तमाम बड़े मंत्रियों के साथ बैठक करने जा रहे हैं और इस बैठक को लेकर अब अटकलबाजी शुरू हो गई है कि मुख्यमंत्री nitish kumar कई बड़े मुद्दों पर फैसला सुना सकते हैं। दरअसल मुख्यमंत्री nitish kumar ने मंत्रियों की विशेष बैठक बुलाई है। ये बैठक गुरुवार यानी कि चौदह नवंबर को होगी। कैबिनेट सचिवालय की तरफ से इस संबंध में सभी मंत्रियों को सूचना भेजी गई है। कैबिनेट की बैठक में कई महत्वपूर्ण एजेंडों पर मुहर लगने की संभावना है। नीतीश सरकार के पत्र में कहा गया है कि चौदह नवंबर यानी कि गुरुवार के दिन bihar कैबिनेट की बड़ी बैठक होगी। आपको बता दें, ये बैठक साढ़े ग्यारह बजे से मंत्री परिषद की बैठक मुख्य सचिवालय स्थित मंत्रिमंडल कक्ष में होगी। इस बैठक में सरकार के कई महत्वपूर्ण एजेंडों पर मुहर लगेगी। बताते चले कि दिवाली से पहले बाईस अक्टूबर को ही नीतीश कैबिनेट की बैठक हुई थी। तब कहा गया था कि राज्य सरकार कर्मियों की महंगाई भत्ते में वृद्धि करने के प्रस्ताव पर मुहर लगाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अब चौदह नवंबर को कैबिनेट की मीटिंग है। संभावना जताई जा रही है कि इस प्रस्ताव पर सरकार कोई फैसला ले सकती है। तो देखिए, दिवाली छठ का समापन हो गया है। इसके बाद मुख्यमंत्री nitish kumar ने मंत्रियों की बैठक बुलाई है। गुरुवार को ये बैठक होगी। बताया जा रहा है कि इस बैठक में सरकार महत्वपूर्ण निर्णय ले सकती है। तो आपको बताते चले कि नीतीश सरकार के पत्र में ये कहा गया है कि चौदह नवंबर यानी कि गुरुवार को कैबिनेट की बड़ी बैठक बुलाई जाएगी। वहीं ये बैठक जो है सुबह साढ़े ग्यारह बजे से मंत्रिपरिषद की बैठक मुख्य सचिवालय स्थित मंत्रिमंडल कक्ष में होगी। इस बैठक में सरकार कई महत्वपूर्ण एजेंडों पर मुहर लगाएगी। साथ ही आपको ये भी बताते चले कि दिवाली से पहले बाईस अक्टूबर को ही नीतीश कैबिनेट की बैठक हुई थी। तब कहा गया था कि राज्य सरकार कर्मियों की महंगाई भत्ते में वृद्धि करने के प्रस्ताव पर मुहर लगाएगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। और अब इसको लेकर ये कहा जा रहा है कि चौदह नवंबर को कैबिनेट की मीटिंग है। संभावना जताई जा रही है कि इस प्रस्ताव पर सरकार कोई फैसला सुना सकता है। तो देखिए, bihar के चार सीटों पर उपचुनाव होना है, जिनमें से रामगढ़, बेलागंज, इमामगंज और तरारी विधानसभा सीट है। आपको बता दें कि इन चारों सीटों पर तेरह नवंबर को मतदान होगा और मतदान के ठीक एक दिन बाद मुख्यमंत्री ने कैबिनेट की बड़ी बैठक बुला ली है। इस बैठक को लेकर अब सियासी गलियारों में चर्चा तेज हो गई है कि मुख्यमंत्री कई महत्वपूर्ण एजेंडों पर मुहर लगा सकते हैं। फिलहाल के लिए इस खबर में बस इतना ही। आप देखते रहें News4Nation.